Hi everyone, welcome back to my channel तो आज की trick है हमारी umbrella method तो देखते हैं umbrella method क्या होता है Let's start with the type 1 Type 1 हमारा कौन सा है? School time का जब हम इस school में multiplication सिखाई जाती थी तो कैसे करते थे? Take a number 32 into 24 4 into 2, 8 4 into 3, 12 2 into 2, 4 3 into 6 3 into 2, 6 तो उससे पहले हम यहाँ पर क्या लगाते थे? एक cross लगाते थे और फिर वो ऐसी के ऐसी यहाँ पर addition में हमारा उतराता था तो हमारा answer क्या आया यहाँ यहाँ पर? 8, 4 plus 2, 6 1 plus 6, 7 answer is 7, 6, 8 अब एक मिनिट के लिए मैं चाहिए क्योंकि आप लोग इस cool time का multiplication बिल्कुल भूल जाए है और let's focus on umbrella method तो umbrella method में क्या होता है? सबसे पहले हम अपना number same लेंगे 32 into 24 अब उसके लिए हम यह इतनी लंबी चौड़ी multiplication क्यों करें? क्या पता कभी हमारी digit बढ़ जाए? क्या कभी हमें 3 digit कभी करना पढ़ जाए? 4 digit कभी करना पढ़ जाए? You never know तो इसके लिए हम umbrella method की technique यूज़ करेंगे तो umbrella method में हम क्या करते हैं? सबसे पहले जो 3 होगा लास्ट नमबर होगा उसको हम 2 से multiply करेंगे और उसका अंसर जो भी आएगा अगर वो single digit होगी तो हम उसे 0 की form से लिखेंगे तो हम उसके बार में यह जो second number होगा उसको भी हम उसके next number से multiply करेंगे तो 2 into 4, 8 8 हमारा क्या है? single digit है तो हम उसको क्या लिखेंगे? 0 की formula भी लिखेंगे 0, 8 उसके बार में हमारे यह जो दो number बटें अब यह जो दो number है और यह जो last के दो number है यह हमारा umbrella का का काम करेंगे तेखिए यह हमारी umbrella की shape यहाँ पर आ रही है वैसे यहाँ पर भी हमने एक umbrella बना दिया है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे? 2 into 2, 4 3 into 4, 12 और इन दोनों का हम क्या कर देंगे? addition कर देंगे और हमारा answer क्या मिलेगा? हमें 16 अब यह 16 आप लोग सोच रहेंगे कि हम कहां लिखेंगे? तो 16 हम basically unit place को छोड़ देंगे और उसके mid में लिखेंगे और फिर हम as usual जैसे addition करते थे हम वो ही करेंगे तो 1, 0 plus 6, 6 6 plus 7, 7 और आपको पताए कोई भी digit हमारी 0 से start नहीं होता है तो देखा आपने आपका कितना time बचा? आप लोग यहां पर यह करने बैठते school time में तो आप लोग को एक paper, एक space धूनी पड़ती फिर उसके बाद में यह method apply करो question लिखो, blah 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 पट लेकिन आपने इसमें देखा आपने direct कर लिया 3 into 2, 6 2 into 4, 8 उसके बाद में हमने umbrella बजाग बनाया 2 into 2, 4 3 into 4, 12 12 plus 4, 16 आप लोग को step 1 चाहिए तो मैं चाती हूँ कि आप लोग यह तीन question umbrella method से solve करिये और मुझे इसका answer जल्दी से comment session में भेज दीजे मैं तब तक आपका wait करती हूँ पर लेकिन अगर आपसे कोई भी question नहीं होगा मैं आपके लिए solve करूँगी तो let's try it with umbrella method today ओके गाईज तो क्या आप लोगों ने solve कर लिया अगर आपसे नहीं solve हुआ तो मैं आज question number 4 फिर से try करती हूँ और एक बार फिर से umbrella method को revise करते है तो umbrella method का सबसे पहला step 1 क्या है कि हम लोग first digit और first digit का multiplication करेंगे जो कि क्या होगा 8 to the 16 उसके बाद में second digit और second digit का multiplication करेंगे जो कि क्या होगा 9 to the 27 उसके बाद में हम लोग क्या करते हैं हमारे method का नाम क्या है umbrella method तो हम लोग यहाँ पे एक umbrella बना लेगे 9 to the 18 और 8 to the 24 और अब आप लोगों को इसमें क्या करना है addition तो 24 प्लस 18 कितना होगा 12 2 प्लस 1 प्री और 4 और हम लोग यहाँ पे unit place को छोड़ देंगे और अपना जो number होगा addition का उसको mid में लिखेंगे 42 और अब हम इसमें addition करेंगे तो हमारा answer क्या आएगा 7 2 प्लस 2 प्लस 4 6 प्लस 4 कितना होगा 10 और 1 उस प्लस कितना होगा carry और 1 प्लस 1 कितना होगा हमारा 2 आप लोग अपना answer चेक कर सकते हैं और आपका answer आयोगा 2047 hope you guys like this method please subscribe to my channel if you still left to do और प्लीज ऐसे ही मुझे support करते रहिए मैं आपके लिए अच्छे अच्छे content लाती रहूँगी और प्लीज इसे like करिए वीडियो share करी अपने friends और families में और मुझे ऐसे ही support करते रहिएगा और मैं आपको फिर से एक बार revise करा देती हूँ कि umbrella method सिर्फ 2 डिजट पर apply हमने इसले करा है क्योंकि जब 2 लोग एक umbrella में होते हैं तो वो उनमें कोई भीगता नहीं है पर अगर कोई तीसरा आदमी कोई घुस जाता है तो वो भीग जाता है इसी तरीके से अगर आप तीन पर apply करेंगे तो आपको confusion हो जाएगी पर मैं आपको 3 डिजट का जरूर आपको सिखाऊंगी नेक्स वीडियो में इसले अभी के लिए सिफ अंब्रेला मेथड में हम 2 जिजट पर फोकस करते हैं थांक यू आल बाबाई प्लीज मेरे साथ में ऐसी जुड़े रहे सी यू इन दे नेक्स वीडियो बाई बाई